अगर आपने भी 2024 में बाबा kedarnath के दर्शन का प्लान किया हुआ है तो इस वीडियो में देखने वाले हैं कि कैसे आप घर बैठे kedarnath दर्शन यात्रा का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके साथ साथ kedarnath में घर बैठे रूम बुक कर सकते हैं। हेलीकॉप्टर सर्विसेज अगर आपको चाहिए, हेलीकॉप्टर के द्वारा आप दर्शन करने जाना चाहते हैं, आप पहाड़ों की चढ़ाई को नहीं चढ़ना चाहते हैं तो आप हेलीकॉप्टर भी बुक कर सकते हैं। सब कुछ कंप्लीट आपको यहाँ पे जानकारी मिलेगी। और इसके साथ साथ कंप्लीट दर्शन यात्रा की प्लानिंग का वीडियो ऑलरेडी हमने बनाया हुआ है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसे भी आप देख लीजिएगा। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में कैसे आप घर बैठे ऑनलाइन सर्विसेज ले सकते हैं, घर बैठे रूम बुक कर सकते हैं, चार धाम यात्रा का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, हेली सर्विसेज आप घर बैठे ले सकते हैं। इन सबको यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या है सब कुछ आपको लाइव यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करके दिखाएंगे। हेलीकॉप्टर सर्विसेज के लिए कैसे आपको ऑनलाइन बुकिंग करना है वो सारा सब कुछ आपको दिखाएंगे। और साथ ही साथ आप अगर वहां पे रूम बुक करना चाहते हैं kedarnath में बेस कैंप में मंदिर के पास, तो उसके लिए भी यहाँ पे कैसे बुकिंग करना है वो सब कुछ इस वीडियो में डिटेल में जानने वाले हैं। kedarnath या उत्तराखंड गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है gmvn गढ़वाल मंडल विकास निगम, उसी के थ्रू आपको सारी बुकिंग्स करना है। अगर हेली सर्विसेज की बात करें तो heli services dot I R C T C से आपको बुक करना है। बहुत सारे फेक फ्रॉड आईडीज बने हुए हैं जहां पे लाखों के स्कैम लोग रोज कर रहे हैं, तो उससे आपको बचना है। अगर हेली सर्विसेज आपको बुक करना है तो एकमात्र वेबसाइट है वो यहाँ पे हम आगे देखेंगे। और gmvn जो कि उत्तराखंड गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है, वहां पर जाके आप कैसे बुक कर सकती है सब देखेंगे। ये देखिए, आपने gmvn अगर टाइप किया गूगल पे तो सबसे पहले आपको आएगा गढ़वाल मंडल विकास निगम। यही उत्तराखंड गवर्नमेंट की या kedarnath दर्शन यात्रा की एक ऑफिशियल वेबसाइट है, जहां पे आपको सबसे पहले क्या करना है, चार धाम यात्रा का रजिस्ट्रेशन करना है। अब ये चार धाम का यात्रा रजिस्ट्रेशन क्यों जरूरी है? पहले देखिए ये हो जाता था कि आप इसके बगैर भी दर्शन कर लेते, लेकिन अभी लास्ट ईयर से ये कंपलसरी हो गया है। इनफैक्ट मंदिर के पास पासेस की चेकिंग भी होती है, अगर आपके पास ये रजिस्ट्रेशन नहीं है तो आपको आगे नहीं जाने दिया जाएगा। हालांकि ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन की व्यवस्था भी हरिद्वार रेलवे स्टेशन के पास, बस स्टैंड के पास और, और भी बहुत सारी जगह पे है, ऋषिकेश में है, लेकिन वहां पे टाइम कंज्यूम करने से अच्छा है आप घर बैठे इसका रजिस्ट्रेशन कर लें। कई बार क्या होता है, ऑफलाइन सर्विसेज टेम्परेरी बंद कर दी जाती है भीड़ के चलते, तो इसके लिए आप यहाँ से पूरी तैयारी करके जाइए। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, जैसे ही आप इसके होम पेज पे आएंगे gmvn की वेबसाइट में, तो आपको ये ऊपर येलो कलर से ब्लिंक करता हुआ दिखाई दे रहा है चार धाम यात्रा रजिस्ट्रेशन। इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन के लिए मेन पेज पर आ जाएंगे।
तो इससे पहले हम जान लेते हैं कि देखिए, हर साल बाबा केदारनाथ और चारों धामों के कपाट खुलने के डेट अनाउंस होते हैं। वैसे ही इस बार जो है डेट अनाउंस हुए हैं, kedarnath के कपाट खुलने वाले हैं 10 मई को और अन्य जितने भी दर्शनीय स्थल हैं उनके कपाट खुलने वाले हैं। जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये सारी जानकारी आप देख लीजिए। इन दिनों में बाकी सारे धामों के कपाट खुलने वाले हैं। तो अभी हम बात कर रहे हैं kedarnath धाम की, जहां पे हमें रूम बुक करना है और चार धाम यात्रा की रजिस्ट्रेशन करना है। हमने जब चार धाम यात्रा रजिस्ट्रेशन लिंक पर क्लिक किया तो ये वाला पेज आता है। तो यहाँ पे अब आपको एक कॉर्नर पर देखिए रजिस्टर लॉगिन लिखा है, इस पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपके पास ये पेज आएगा। अब अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं इस साइट पे तो सबसे पहले तो आपको अपनी आईडी यहाँ पे बनानी होगी। तो आईडी में यहाँ पे आप देखिए, आप अपने लेफ्ट हैंड साइड पे देखेंगे रजिस्टर फॉर चार धाम यात्रा हेमकुंड और राइट साइड पे लिखा है log in to your account. तो लॉग इन आप तभी कर पाएंगे जब आप यहाँ पे पहले रजिस्टर कर लेंगे। तो रजिस्टर करने के लिए आपको कुछ नहीं, यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा है नेम, तो नेम में आप अपना नाम यहाँ पे डालिए, अपना नाम यहाँ पे डालिए। उसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डालिए, जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे डालिए। और इसके साथ अब यहाँ पे देखिए टूर ऑपरेटर इंडिविजुअल फैमिली लिखा हुआ है। तो टूर ऑपरेटर वो लोग हैं जो कि रजिस्टर्ड हैं उत्तराखंड गवर्नमेंट के साथ और टूर्स ट्रेवल्स के का जिनका बिजनेस है, तो वो इस मोड पे जाके रजिस्ट्रेशन करते हैं जहां पे जीएसटी वगैरह की डिटेल यहाँ पे ये साइट आपको मांगेगा। लेकिन इंडिविजुअल पर आप जाते हैं तो इंडिविजुअल मतलब आप इंडिविजुअल पर्सन एक सेल्फ सर्विस आप करना चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। फैमिली, फैमिली मतलब बहुत सारे इसमें अदर मेंबर्स को भी लिंक किया जा सकता है, तो उसको छोड़िए, आप इंडिविजुअल पे आपको लॉगिन करना है तो इंडिविजुअल में आप जाएंगे तो यहाँ पे ऊपर आपने जो मोबाइल नंबर डाला और उसके रेफरेंस है जो भी पासवर्ड आप बनाना चाहते हैं तो पासवर्ड यहाँ पे आपको डालना है एंटर पासवर्ड में, तो ये एंटर पासवर्ड और उसके बाद आपको यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड कर देना है। कंफर्म पासवर्ड करने के बाद जब आप साइन अप करेंगे तो आपको एक ओटीपी आएगा, जो नंबर आपने यहाँ पे डाला है उस ओटीपी को आप यहाँ पे एंटर करेंगे, वैलिडेट करेंगे, सबमिट करेंगे तो आपकी आईडी यहाँ पे क्रिएट हो जाएगी। अब यहाँ पे देखिए पासवर्ड आपका जो है मिनिमम छह कैरेक्टर का होना चाहिए, ज्यादा का हो सकता है पर मिनिमम एटलीस्ट सिक्स कैरेक्टर उस पर होना चाहिए, जो कि अल्फा न्यूमेरिक फॉर्मेट में हो, कुछ अल्फाबेट्स हो कुछ न्यूमेरिक हो, upper case lower case numeric value के साथ मिलाकर आप बना सकते हैं। और जब यहाँ पे आप साइन अप कर लेंगे तो उसके बाद आप यहाँ लॉगिन कर पाएंगे। तो हम पहले से ही यहाँ पे रजिस्टर्ड हैं तो इसके लिए हम आपको केवल लॉगिन करके यहाँ पे दिखाएंगे। तो सपोज आपने यहाँ पे रजिस्टर्ड कर लिया, बहुत ही ईजी है, ओटीपी डालने के बाद सीधे रजिस्टर्ड हो जाता है। अब यहाँ पे हम अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालेंगे जिससे हम यहाँ पे लॉगिन करने जा रहे हैं, और यहाँ पे जो भी पासवर्ड आपने बनाया है वो पासवर्ड आप यहाँ पे डाल दीजिए, ये लॉगिन हो जाएगा। इसके बाद ये कैप्चा यहाँ पे है, आप देख सकते हैं, ये सेम आपको यहाँ पे डालना है। अब यहाँ पे देखिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स आज ये वेबसाइट पे चल रही हैं सुबह से ही, अगर आपने ट्राई किया होगा। आज के दिन 15 अप्रैल 2024 को सुबह 7 बजे रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होना था, लेकिन वेबसाइट इतना स्लो था, इतना डाउन था कि पूरे दिन ये काम नहीं किया। शाम को लगभग 4 बजे के आसपास हमने यहाँ पे सर्विसेज बुक कर पाए हैं। और यहाँ पे देखिए अब आप अपने डैशबोर्ड पर आएंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इतने मेनूज दिखेंगे, जिसमें से आप देखिए सबसे पहले रजिस्ट्रेशन फॉर टूर, दूसरा व्यू मॉडिफाई और टूर, फोर्थ है रजिस्ट्रेशन यूजर मैनुअल, मैनुअल अगर आपको पढ़ना है, download registration letter and certificates, और भी ऑप्शंस यहाँ पे होते हैं। इसका मोबाइल एप्लीकेशन भी है जिसको अभी आगे हम आपको बताएंगे। आप और भी हैंडी होना चाहते हैं तो मोबाइल एप्लीकेशन आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। उत्तराखंड गवर्नमेंट की रजिस्टर्ड एप्लीकेशन की बात हम कर रहे हैं, जिसका आप ये सिंबल देख रहे हैं स्क्रीन पर। ये आपको प्ले स्टोर में भी मिल जाएगा, एप्पल स्टोर में भी मिल जाएगा, दोनों जगह से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं और यही सारे ऑप्शन आपको वहां पे भी देखने को मिलेंगे। उसके लिए अलग वीडियो हम आपको बना देंगे। लेकिन यहाँ पे आप देखिए रजिस्ट्रेशन फॉर टूर, तो सबसे पहले तो आपको रजिस्ट्रेशन करना है। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए ऊपर आपको आएगा कौन सी चीज के लिए आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, चार धाम रिलीजियस। अब ये चार धाम ऑलरेडी बाय डिफॉल्ट यहाँ पे सिलेक्ट है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, एक डेट रेंज सिलेक्ट करना है। अब इस चीज को बहुत ध्यान से समझिए, डेट रेंज क्या है। ये डेट रेंज वो रेंज है कि ये वो नहीं कि मान लीजिए आप 10 तारीख को केदारनाथ दर्शन के लिए जा रहे हैं तो आपको 10 तारीख डालना है। देखिए उत्तराखंड में जैसे ही आप एंटर करते हैं, आप जैसे ही हरिद्वार पहुंचते हैं, तो जिस दिन आप हरिद्वार पहुंच रहे हैं उस दिन से लेकर जिस दिन आप हरिद्वार या उत्तराखंड से बाहर हो जाएंगे, स्टेट के बाहर हो जाएंगे, वो डेट रेंज आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो 10 तारीख से यात्रा स्टार्ट होती है। सपोज आप 24 तारीख से 30 तारीख तक के बीच में केदारनाथ दर्शन यात्रा के लिए उत्तराखंड में रहने वाले हैं, तो आप यहाँ पे 24 सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद एग्जिट, जो आप चेकआउट करेंगे, स्टेट से बाहर जाएंगे, तो आप ये 30 सिलेक्ट कर देंगे। तो ये आपका डेट रेंज हो गया और आपको इस तरीके से ये अप्लाई करना है। तो यहाँ पे कुल मिला के जिस भी डेट रेंज में आप उत्तराखंड में रहने वाले हैं वो डेट रेंज डालना है, ना कि केदारनाथ दर्शन जिस दिन आपको करना है वो डेट। तो ये चीज आपको उम्मीद है समझ में आ गई होगी। अब मैक्सिमम टूरिस्ट, देखिए एक आईडी पे जब आप बनाते हैं तो मैक्सिमम 6 पर्सन अलाउ है। यहाँ पे आप 2 पर्सन यहाँ पे डाल दीजिए, 2 लोगों के बारे में। अगर आप और भी ज्यादा बुक करना चाहते हैं तो 6 तक यहाँ पे आप एक आईडी में बुक कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं। मोड ऑफ धाम, अब देखिए by road, by helicopter, by walking. By walking मतलब कई लोग टोली के साथ आते हैं, पैदल आते हैं, पालकी लेके आते हैं। बाय हेलीकॉप्टर मतलब अगर आप हेलीकॉप्टर सर्विसेज लेना चाहते हैं, और बाय रोड मतलब आप कार से, बस से आते हैं और उसके बाद फिर ट्रैक करके जैसे भी जाते हैं, तो हम यहाँ पे बाय रोड यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे देखिए प्लान योर डेस्टिनेशन, अब यहाँ पे सारे धाम आपको दिखाई देंगे, यमुनोत्री, गंगोत्री, kedarnath, बद्रीनाथ, हेमकुंड साहिब। तो यहाँ पे आप जिस भी जगह के लिए आप बुक करना चाहते हैं इंडिविजुअल अलग-अलग वहां के लिए कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी हम kedarnath यहाँ पे करते हैं। अब देखिए आपको kedarnath के साथ बद्रीनाथ भी जाना, तो यहाँ पे एक और ये आ गया, आप यहाँ पे इस तरीके से बद्रीनाथ डाल दीजिए। तो ऐसे आप अपने हिसाब से यहाँ पे चारों पांचों धाम को सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्स्ट्रा आ गया तो यहाँ पे डिलीट बटन है, डिलीट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको डालना है डेट। अब हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया था देखिए 24 से 30, तो वही रेंज ऑटोमेटिक यहाँ पे आ चुकी है। अब मान लेते हैं 24 को आपने आया और आप यहाँ पे प्लान करें कि 26 तारीख को आपको kedarnath दर्शन करना है। और बद्रीनाथ की अगर हम बात करें तो आपने प्लान किया है कि 28 तारीख को आप बद्रीनाथ दर्शन प्लान करेंगे। तो इस तरीके से सारे डिटेल्स डालने के बाद आपको यहाँ पे सेव करना है। तो ये तो एक मास्टर प्रोफाइल बन गया, यहाँ पे ये मास्टर प्रोफाइल बन गया जिसमें एक मास्टर टूर आईडी आपको यहाँ पे ऊपर दिख रहा होगा, या आपको एक टूर आईडी मिल गई। अब इस टूर आईडी के अंदर आपने कितने, अ, टूरिस्ट सेलेक्ट किए थे, दो, तो दो लोगों को आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। आप छह तक ऐड कर सकते हैं, लेकिन वहां पे आपको मेंशन करना होगा कि कितने लोगों को आपको यहाँ पे ऐड करना है। अब यहाँ पे आप इंडिविजुअली एक एक के डिटेल्स आपको यहाँ पे डालने हैं। इस तरीके से आप जो ट्रेवलर हैं, जो दर्शनार्थी यहाँ पे आने वाले हैं, उनकी डिटेल डालेंगे। पहले तो आप खुद हो जाएंगे अगर आप दर्शन के लिए यहाँ पे रजिस्टर करना चाहते हैं। एज यहाँ पे आप डाल देंगे और इसके साथ जेंडर यहाँ पे देखिए, ईमेल आईडी ऑप्शनल है, लेकिन मोबाइल नंबर यहाँ पे कंपलसरी है। तो मोबाइल नंबर यहाँ पे आप अपने हिसाब से जो भी आपका मोबाइल नंबर वो डाल दीजिए। और इसके साथ is this WhatsApp number to, मतलब अगर इसी नंबर पे आपका व्हाट्सअप चल रहा है तो आप इस पे क्लिक कर देंगे तो ये व्हाट्सअप नंबर भी है, तो वहां पे भी अगर कोई कम्युनिकेशन की जरूरत पड़ी तो वहां पे आपको ये मिल जाएगा। इसके बाद आधार कार्ड का डिटेल आपको डालना है। ये उसके बाद कंट्री में इंडिया, अगर आप बाहर से हैं, नेपाल से हैं, कहीं और से हैं, तो वहां पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ड्रॉप डाउन लिस्ट में सारा लिस्ट आपको मिल जाएगा, सारे यहाँ पे कंट्रीज का नाम लिस्टेड है। एड्रेस आप अपना प्रॉपर एड्रेस डाल दीजिए। एड्रेस डालने के बाद आप यहाँ पे सिटी, आपका सिटी कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट आपका कौन सा है, आप यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट डाल दीजिए। स्टेट, अब यहाँ पे जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं आप यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए, सारे स्टेट आपको यहाँ पे लिस्टेड मिल जाएंगे। इसके बाद कॉन्टैक्ट पर्सन नेम, देखिए इस रजिस्ट्रेशन का पर्पस क्या है, आप जिस जगह पे जा रहे हैं वो ऐसे जगह पे है कि मान लीजिए थोड़ा सा कभी कुछ ऐसा हो गया, आप किसी मुसीबत में फंस गए हैं, कभी कोई प्रकार की ऐसी सिचुएशन आ गई है, तो यहाँ पर उनके पास सारा रिकॉर्ड आपका होना चाहिए, किस पर्सन से वो कांटेक्ट कर सकते हैं, आपके अलावा अल्टरनेटिव पर्सन कौन है जिनसे गवर्नमेंट यहाँ पे कॉन्टैक्ट बना सकती है। कुल मिला के डेटाबेस तैयार करना है। तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट पर्सन नेम मतलब अपने फैमिली के ऐसे लोगों के नाम आपको डालना है जो आपके साथ यहाँ पे नहीं आए हुए हैं। ये देखिए यहाँ पे emergency contact person, mobile number and relation who is not travelling with you, आपके साथ जो ट्रेवल नहीं कर रहे हैं, जो आपके फैमिली मेंबर हैं आपके घर में, तो यहाँ पे उनका आप नाम डाल दीजिए। ये नाम डालने के बाद उनका नंबर डाल दीजिए जिनसे यहाँ पे कांटेक्ट किया जा सके, उनके साथ आपका क्या रिलेशन है आप यहाँ पे रिलेशन डाल दीजिए। अगर आपका प्रोफेशन डॉक्टर है, आप डॉक्टर हैं, तो यहाँ पे इस फ्लैग को आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ऑन कर सकते हैं। कारण क्या है कि अगर आप डॉक्टर प्रोफेशन से हैं तो कभी यहाँ पे गवर्नमेंट को जरूरत पड़ी वॉलंटरी सर्विस अगर आपसे गवर्नमेंट लेना चाहती है तो वो यहाँ पे ले सकती है, क्योंकि ये डेटाबेस सेव होगा तो वहाँ पे फिल्टर लगा के वो देख लेंगे कितने ट्रेवलर जो हैं वो डॉक्टर्स हैं, उनका नंबर यहाँ पे है, एड्रेस सब कुछ है, तो आपसे ईजिली कॉन्टैक्ट किया जा सके। तो ये सारी फैसिलिटीज को इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि जरूरत पड़ने पर यूज किया जा सके। Mode of travel for dham, अब यहाँ पे देखिए bus, mini bus, private car, taxi, maxi, two wheeler, जिस भी मोड से आप आ रहे हैं यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिए। आप बस से आ रहे हैं बस सेलेक्ट कर लीजिए। और कोई मेडिकल आपको डिसेबिलिटीज है, कोई प्रकार का मेडिकल आपके साथ कोई कैजुअलिटीज है, कोई प्रॉब्लम है, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिए। अदरवाइज आप यहाँ पे एनए कर सकते हैं, सॉरी कि एनए आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, not applicable. अगर आप यहाँ पे बस, मिनी बस या टैक्सी कुछ भी सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको पूछेगा ड्राइवर नेम, व्हीकल नंबर, ये ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज ये मैंडेटरी नहीं है। अब यहाँ पे आपको दो चीजें अपलोड करनी है, एक तो आपके पासपोर्ट साइज की फोटो और दूसरा आपका वैलिड एड्रेस आईडी प्रूफ। तो यहाँ पे फोटो में अगर आप क्लिक करेंगे तो फोटो लाइब्रेरी से आप फोटो सेलेक्ट कर सकते हैं, फाइल से ब्राउज कर सकते हैं या टेक फोटो करके आप अपना लाइव फोटो भी यहाँ पे कैप्चर कर सकते हैं। यहाँ पे फोटो आ जाएगा। इसके साथ साथ आपको आईडी कार्ड यहाँ पे देखिए सेलेक्ट आइडेंटिटी प्रूफ, तो ये ड्रॉप डाउन में आप जाएंगे Aadhaar card, PAN card, passport, voter ID. तो आप यहाँ पे आधार कार्ड सेलेक्ट करेंगे और चूज फाइल में आप जाएंगे तो अगेन आप यहाँ पे ब्राउज कर सकते हैं और इस तरीके से आपने यहाँ पे एक आधार कार्ड या कोई भी जो भी आईडी आपने सेलेक्ट की है वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे लिखा सेव एंड ऐड मोर, मतलब आपने दो लोगों को यहाँ पे ऐड किया था। आपने जब मास्टर प्रोफाइल बनाई थी इसके पहले वाले पेज में तो दो पैसेंजर्स या दो ट्रेवलर आपने सेलेक्ट किए थे, तो यहाँ पे आप सेव करेंगे और ऐड मोर, एक और को आप ऐड यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा भी है ऐड मोर वर्ल्ड पिलग्रिम्स, क्योंकि आपने दो सेलेक्ट किए थे। अगर आप छह करते तो ऐसे एक के बाद एक के बाद एक आप छह लोगों को यहाँ पे ऐड कर दे। अब यहाँ पे एक और चेक बॉक्स यहाँ पे आप देख सकते हैं, are you COVID nineteen vaccinated, क्या आपने वैक्सीन लिया हुआ है, तो इसको आप चेक कर सकते हैं। अगर आपने वैक्सीन लिया हुआ है, सर्टिफिकेट नंबर डालना चाहते हैं डाल सकते हैं। अगर ये चेक नहीं भी करेंगे तो यहाँ पे ये मैंडेटरी नहीं है, पहले ये था कोविड के टाइम में, लेकिन अभी मैंडेटरी नहीं है। सेव एंड ऐड मोर करेंगे तो यहाँ पे ये जाके सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद तरीके से इंफॉर्मेशन आएगी कि आपने सक्सेसफुली यहाँ पे ऐड कर लिया है और यहाँ पे सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी, लिंक मिल जाएगी। इसके बाद जब ये ओके करेंगे आप तो ये मेन पेज पे, अब देखिए यहाँ पे आपने दो एंटर किया था तो एक और ट्रेवलर के लिए यहाँ पे डिटेल्स पेज फिर से आ गई, जिसको आप सेम भर कर यहाँ पे आपको सबमिट करना है। इस तरीके से फिनिश करने के बाद जब आप अपने डैशबोर्ड पे आएंगे तो इस तरीके से डैशबोर्ड में आपको आपका बुक किया हुआ यहाँ पे रजिस्ट्रेशन दिख जाएगा। यहाँ पे सेकंड वाला जो आप देख रहे हैं ये हमने आज ही शाम को किया था, जिसमें हमने पाँच छः लोगों का रजिस्ट्रेशन किया हुआ है और ऊपर वाला भी डेमो के रूप में हमने आपको दिखाया है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे जाके देखिए ऐड पिलग्रिम्स इसलिए आ रहा है क्योंकि एक और अभी करना यहाँ पे ऐड करना बाकी हो गया है। यहाँ पे आप एडिट में जाएंगे, एडिट में जाने के बाद यहाँ पे फिर से आप इस तरीके से इसको ऐड कर सकते हैं या फिर रिमूव कर सकते हैं। तो ये तो था चार धाम यात्रा रजिस्ट्रेशन, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें किसी भी प्रकार का शुल्क आपको नहीं लगने वाला है। अब इसके बाद हम देखेंगे कि आप अगर रूम बुक करना चाहते हैं kedarnath में घर बैठे ही, तो इसी वेबसाइट से कैसे कर सकते हैं। तो kedarnath में रूम बुक करने के लिए आपको वापस इसी वेबसाइट पे आना है, होम पेज पे, और यहाँ पे देखिए इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर एकोमोडेशन बुकिंग्स का ये आपको टैब दिखाई दे रहा है, जहाँ पे आपको सर्च में जाना है। तो सर्च में डिस्ट्रिक्ट वाइज या एनी कीवर्ड, डिस्ट्रिक्ट वाइज मतलब उत्तराखंड में kedarnath या जो भी डिस्ट्रिक्ट है वो सारे डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। उस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में आपको होटल्स यहाँ पे लिस्टेड दिखाई देंगे। लेकिन एनी कीवर्ड में आप जिस भी जगह पे बुक करना चाहते हैं तो वहां पे आप ये डाल देंगे। जैसे हम kedarnath के लिए बुक करना चाहते हैं, kedarnath हम डालेंगे। डेट हमने क्या सेलेक्ट किया था, तो यहाँ पे हम अपना डेट सेलेक्ट कर लेंगे। तो डेट हमारा था 26 मई का हमारी बुकिंग थी और ये देखिए ऑटोमेटिक 27 तारीख का ये चेकआउट दिखा दिया। आप एक से ज़्यादा दिन यहाँ पे नहीं रुक सकते हैं क्योंकि बहुत सारे श्रद्धालु यहाँ पे आते हैं, तो उन सबको ध्यान में रखते हुए यहाँ पे केवल एक ही दिन की फैसिलिटी दी गई है एक आईडी पे। आप चाहें तो वापस से फिर से दूसरी आईडी से या दूसरा बुकिंग फिर से आप कर सकते हैं, पर एक बार में आप एक ही दिन के लिए बुक कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे मल्टीपल्स आपको ऑप्शंस दिखाई दे जाएंगे, जहाँ पे इंडिविजुअली आप क्लिक करके इसके बारे में पूरा डिटेल ले सकते हैं कि ये कितनी दूरी पर है मंदिर से, क्या यहाँ पे अवेलेबिलिटी है, कितने सीट्स या कितने बेड्स यहाँ पे बचे हुए हैं, या फिर फेयर क्या है, और सब कुछ इसके साथ क्या क्या आपको एडिशनल फैसिलिटीज मिलने वाली है, geyser, attach bath, common bath, किस तरीके की फैसिलिटी आपको मिलने वाली, सब कुछ डिटेल यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो सपोज हम यहाँ पे क्लिक करते हैं बुक नाउ में, तो सबसे पहले तो आप देखिए जब आप बुक नाउ पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएगा कि क्या यहाँ पे कोई सीट्स या अवेलेबल है बेड्स। तो देखिए अवेलेबल बेड्स जीरो, कोई भी बेड यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, टैरिफ वगैरह यहाँ पे सब कुछ आपको दिया हुआ है, one thousand three hundred rupees per person inclusive GST. और इसमें आपको क्या क्या मिलेगा, dinner per bed for per person, hot and cold water, hot water, सब कुछ आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो इस तरीके से इंडिविजुअली आप सब में जाकर चेक कर सकते हैं कि आप फेयर है, अवेलेबल है, नहीं है। और यहाँ पे अगर अवेलेबल होगा तो अवेलेबल बेड्स जहाँ पे जीरो लिखा है वहाँ पे नंबर ऑफ बेड्स यहाँ पे आपको दिखाई देगा। अगर अवेलेबल है तो इसको आप सिंपली कार्ट में डालिए, कार्ट में जाने के बाद सीधे आप पेमेंट कर दीजिए। कंटिन्यू पेमेंट में आप जाएंगे तो आपको सीधे पेमेंट गेटवे का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देगा, जहां से आप सीधे सर्विसेज बुक कर सकते हैं। तो हमने देखा कि kedarnath Nandi complex base camp में कोई रूम अवेलेबल नहीं, कोई बेड अवेलेबल नहीं है। तो आप दूसरा कोई ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं, भीमबली भीमा कॉम्प्लेक्स, यहाँ पे इस पे आप जाइए तो यहाँ पे इसके बारे में सारी डिटेल यहाँ पे दिखा देगा। देखिए थाउजेंड रुपीज़ इंक्लूसिव जीएसटी, लेकिन यहाँ पे भी बेड्स अवेलेबल नहीं है। मतलब कितनी जल्दी ये सारी सर्विसेज फुल हो जाती हैं। यहाँ पे आप देखिए, अगर आप यहाँ पे देखें इस पर्टिकुलर में आप जाएंगे तो सभी जगह मुझे लगता है कि लगभग ये फुल हो चुके होंगे। यहाँ पे देखिए बेड्स अवेलेबल नहीं है, 1500 इंक्लूसिव जीएसटी। और यहाँ पे आपको क्या क्या मिलने वाला था, dinner for per bed per person, geyser, hot and cold water, hot water, sleeper, सब कुछ आपको यहाँ पे फैसिलिटी मिलने वाली थी। और नीचे आपको देखिए इसके अलावा और भी कोई सर्विसेज यहाँ पे आप इसके रिलेवेंट हैं तो वो आपको नीचे इस तरीके से शो होगा। इन चीज़ों को यहाँ पे आप बुक कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल आप देख पा रहे हैं कि कोई भी बेड्स यहाँ पे किसी भी होटल में अवेलेबल नहीं है, बहुत ही जल्दी ये फुल हो जाते हैं। तो इस केस में आप क्या कर सकते हैं, अपना टाइम स्लॉट जो है, डेट स्लॉट को चेंज करके आप अपना प्लान सेट कर सकते हैं ताकि यहाँ पे आपको रूम इजीली मिल जाए। बगैर प्लान के यहाँ पर आने की गलती मत कीजिएगा। यूट्यूब वीडियोस में तो बहुत आसानी से बता दिया जाता है कि आप यहाँ पे आएंगे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, लेकिन ये पीक टाइम है, मई और जून, 15 जून के पहले का ये जो पीक टाइम है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा भीड़ यहाँ पे होती है। आप एडवांस बुक कर कर ही आइए तो यहाँ पे आपको काफ़ी सहूलियत होगी, अदरवाइज बहुत ज़्यादा महंगा ये टूर आपको पड़ जाएगा और बहुत सारी परेशानियों का सामना आपको करना पड़ सकते हैं। अदरवाइज आप सितंबर में भी प्लान कर सकते हैं, जहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे रस कम हो जाता है और सारी चीज़ें थोड़े से रीजनेबल हो जाती है। यहाँ पे थोड़ा सा आपको सारी चीज़ें ईजिली मिल जाएंगी। अभी जिस तरह की भीड़ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी सितंबर में, इसके मुकाबले कम भीड़ देखने को मिलेगी। हालांकि सितंबर में भी आजकल बहुत ज़्यादा भीड़ यहाँ पे होने लगी है, पर ये सारी सर्विसेज आपको थोड़े से ईजिली मिल जाएंगे। आप अपने डेट स्लॉट को चेक कर चेंज करके यहाँ पे चेक करने की कोशिश कर सकते हैं। अगर आपको कोई यहाँ पे फैसिलिटी आपके अकॉर्डिंग मिलती है तो आप सिंपली बुक कर सकते हैं कि जैसे ही आप यहाँ पे किसी भी सर्विसेज को क्लिक करेंगे ये आपको उस पेज पे ले जाएगा, उसके बारे में जानकारी देगा। और सपोज यहाँ पे बेड्स अवेलेबल हैं, आप नंबर ऑफ पर्सन यहाँ पे एंट्री करेंगे, कितने आपको रूम चाहिए, सब कुछ ये एंट्री करने के बाद आप जब यहाँ पे कार्ड में जाएंगे तो ये कार्ड में आपके ऐड हो जाएगा और उसके बाद आपको क्या करना है, कंटिन्यू पेमेंट लिखा है, कंटिन्यू पेमेंट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको ये पेमेंट गेटवे वाले पेज पे लेके चला जाएगा, जहां पे credit card, debit card, UPI, जिस भी मोड से आप पेमेंट करना चाहते हैं बिल्कुल ईजिली यहाँ पे आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आपके स्क्रीन पर ऑटोमेटिक कंफर्मेशन आएगा, एक लिंक आएगा जहां पे उसका रिसीप्ट आपको मिल जाएगा। अगर आप उस लिंक को मिस कर देते हैं तो घबराने की बात नहीं है, आपने जो नंबर यहाँ पे डाला हुआ है बुकिंग के टाइम में, तो उस पर्टिकुलर उस नंबर पर आपको एक मैसेज आएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। इस मैसेज में ये जो लिंक है इसको आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से रिसीप्ट आपके सामने आ जाएगा, जैसा हमने बुक किया हुआ है ये रिसिप्ट इस तरीके से मिल जाएगा, जिसका प्रिंट आउट लेके आपको रख लेना है। और जब आप केदारनाथ धाम दर्शन के लिए जाएंगे तो इस प्रिंट आउट को आपको वहां पे दिखाना है। कॉन्टैक्ट पर्सन का नाम भी यहाँ पे लिखा हुआ है, नंबर भी लिखा हुआ है, उससे आप फोन करके कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। वो आपको पर्टिकुलर आपके रूम तक, आपके अकोमोडेशन तक लेकर चला जाएगा। सब कुछ वेल सेटल्ड है, व्यवस्थित है, आपको यहाँ पे घबराने की कोई भी बात नहीं है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे हेलीकॉप्टर सर्विसेज की। तो हेलीकॉप्टर सर्विसेज के लिए केदारनाथ धाम में पर्टिकुलर जो अरेंजमेंट्स हैं तो वो केवल ऑथराइज्ड यहाँ पे हेलीकॉप्टर सर्विस है, जिसको आप बुक कर सकते हैं heli yatra dot I R C T C dot co dot in से। ये जो वेबसाइट आप देख रहे हैं केवल इसी वेबसाइट को ऑथराइज किया गया है हेलीकॉप्टर बुकिंग के लिए। इसके अलावा दूसरा कोई वेबसाइट नहीं है जहां से आपको हेली सर्विसेज मिलने वाली। बहुत सारी फेक आईडीज आपको फेसबुक में, व्हाट्सएप में और सोशल मीडिया ऐप पे मिल जाएंगी, जो कि दावा करती हैं कि आपको हेली सर्विसेज वो प्रोवाइड कराएंगे, लेकिन वो स्कैम है, फ्रॉड है, तो उनसे बचिएगा। अब आप जब आई I R C T C heli yatra के पेज पर आते हैं तो होम पेज पर ही आपको ये खूबसूरत दृश्य दिखाई देता है, जहां पे हेलीकॉप्टर बुकिंग की सारी जानकारी आपको बहुत ही इजीली मिल जाएगी। हेलीकॉप्टर यात्रा टू श्री केदारनाथ धाम, देखिए यहाँ पे इसकी डिटेल्स दी हुई है। Helicopter ticket booking will open on 19 April 2024। 19 अप्रैल 2024 को 12 बजे यहाँ पे हेलीकॉप्टर बुकिंग्स चालू हो जाएंगी, जहां पे मल्टीपल कैटेगरीज में इस जर्नी को कैटेगराइज कर दिया गया है। ए में आप देखिए journey period from tenth May 24 to twenty June 24, इसके लिए एक अलग कैटेगरी बनाई गई है। और बी में लिखा हुआ है journey period from fifteenth September to thirty first October. तो इसके लिए अभी ये बताया जा रहा है कि नाइनटीन्थ अप्रैल से बुकिंग्स चालू हो जाएंगी हेलीकॉप्टर के लिए, जहां पे आप इसी वेबसाइट पे आके इसे बुक कर सकते हैं। For the journey period from twenty first June to fourteenth September twenty four, booking opening date will be informed later. ये जो टाइम है मानसून वाला टाइम, इसमें क्या है, वेदर्स के अकॉर्डिंग प्लान सारे सेट किए जाएंगे, तो इसके लिए इसके इंफॉर्मेशन आपको बाद में दी जाएगा। अब सबसे पहली बार नाइनटीन्थ अप्रैल से बुकिंग चालू होनी है, तो यहाँ पे आप अभी क्या कर सकते हैं, अभी आपको करना है चार धाम यात्रा का रजिस्ट्रेशन। यहाँ पे लिखा हुआ है चार धाम यात्रा registration is mandatory for booking helicopter service. अगर आप ऑनलाइन हेलीकॉप्टर सर्विस लेना चाहते हैं तो चार धाम यात्रा का रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है, आपको ये ऑनलाइन बुक करना ही पड़ेगा, जिसके लिए कोई कॉस्ट नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा। यहाँ पर भी इस लिंक पर भी क्लिक करके आप यहाँ पे चार धाम यात्रा रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जैसा भी हमने वीडियो के शुरुआत में देखा है। और आप gmvn की वेबसाइट पे भी होम पेज में उसका लिंक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब ये आप बुक करके यहाँ पे पहले से एडवांस में रख लीजिए। उसके साथ साथ आपको यहाँ पे आईआरसीटीसी हेली यात्रा में क्रिएट अकाउंट, अकाउंट क्रिएट करना होगा। तो अगर आपके पास अकाउंट है तो ही आप हेली सर्विसेज यहाँ पे बुक कर सकते हैं। आप अकाउंट बनाने के बाद यहाँ पे लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद यहाँ पे सारे स्लॉट्स आपको दिखाई देंगे कि किस डेट में कौन से टाइम में क्या अवेलेबल सीट्स हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे बुक कर सकते हो। तो सिंपली प्रोसेस है, आपको यहाँ पे नेम डालना है। नेम डालने के बाद आप अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाल दीजिए। स्टेट में आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं वो स्टेट यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिए। अपना ईमेल आईडी डाल दीजिए और यहाँ पे पासवर्ड डाल दीजिए। पासवर्ड डालने के बाद आप गेट ओटीपी पे क्लिक कीजिए, आपको ओटीपी आएगा। ओटीपी डालने के बाद ये वैलिडेट होगा और आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। उन्हीं क्रेडेंशियल्स के साथ, उसी मोबाइल नंबर के साथ आपको वापस वहाँ पे लॉगिन करना है जो पासवर्ड आपने बनाया है। और उस लॉगिन के बाद आपको वहाँ पे सारे फैसिलिटीज़ अवेलेबल हो जाएंगी, दिख जाएंगी, जो भी फैसिलिटीज़ यहाँ पे आपको मिलने वाली है। आपका अकाउंट यहाँ पे क्रिएट हो गया है। अब यहाँ पे देखिए आपको जो लॉगिन वाला पेज है वो नहीं दिख रहा, सीधे बुक हेली यात्रा टिकट्स पे आप आ जाएंगे। अब आपको सबसे पहले यहाँ पे क्या पूछ रहा है, देखिए enter registration number of group ID. तो जैसे ही आप चार धाम यात्रा के लिए रजिस्टर करते हैं तो यहाँ पे जैसे स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं इस तरीके से आपको एक रजिस्ट्रेशन रिसीप्ट मिलेगा जिसपे ग्रुप आईडी आपको मिलेगी, जहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर या ग्रुप आईडी आपको डालना है। तो जैसे ही आप ग्रुप आईडी डालेंगे तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट पेज पर ले जाएगा। लेकिन अभी यहाँ पे कुछ टेक्निकल इश्यूज चल रहा है। यहाँ पे देखिए नीचे मैसेज भी पॉपअप हो रहा है और इसके साथ साथ बुकिंग डेट्स आपको हमने पहले दिखा दी हैं। नाइनटीन्थ अप्रैल से बुकिंग स्टार्ट होनी है, तो अभी यहाँ पे ये वर्क शायद नहीं करेगा, लेकिन प्रोसेस सेम रहेगा। अभी आप क्या कर सकते हैं, सिंपली आपको अपना अकाउंट क्रिएट करके रख लेना है, चार धाम यात्रा का रजिस्ट्रेशन कर लेना है, जिससे जब भी ये लिंक ओपन होगा नाइनटीन्थ को आप फर्स्ट टाइम ये बुकिंग आप कर सके, क्योंकि बहुत ही कम समय में सारे स्लॉट्स, सारे डेट, सारे सीट्स फुल हो जाते हैं। तो अगर आप हेली सर्विसेज लेना चाहते हैं तो टॉप प्रायोरिटी में भी आप रजिस्ट्रेशन करके रखिए और आईआरसीटीसी की हेली यात्रा सर्विसेज में अपना अकाउंट क्रिएट करके रखिए। हो सकता है नाइनटीन्थ को जब हम बुक करेंगे तो उसको भी वीडियो के रूप में आप सबके बीच में लेकर आएंगे, जिससे आपको आइडिया हो जाएगी कैसे हेलीकॉप्टर बुक करना है, कैसे पेमेंट करना है, कैसे आपको सीट्स वगैरह यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो उसके लिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और साथ ही साथ मई में हमने kedarnath धाम यात्रा प्लान किया हुआ है, तो उस बीच में kedarnath की लाइव अपडेट आपको वहां पे पहुंचने के बाद हम, हम देंगे।
कि वहाँ पे क्या पोजीशन है, कैसे रूम्स आप देख सकते हैं। लाइव सीधे ग्राउंड से हम आपको सारी चीज़ें वहाँ पे बताएंगे कि किस प्रकार की व्यवस्थाएं वहाँ पे बेस कैंप में है, पूरा ट्रैक इस बार कैसा है, किस प्रकार के अपडेशन किए गए हैं, क्या कुछ खास बदलाव है, वहाँ पे आपको रूम्स का टैरिफ क्या अपडेट हुए हैं, सब कुछ वहाँ से लाइव हम आपको दिखाएंगे। और बिल्कुल आप कैसे अपनी दर्शन यात्रा प्लान कर सकते हैं, वहाँ पे किन किन परेशानियों का आपका सामना करना पड़ सकता है, कौन कौन सी चीज़ें आपको कैरी करना है, किन चीज़ बातों को आपको ध्यान रखना है, क्या आपको सावधानी बरतनी है, सब कुछ आपको लाइव kedarnath से हम बताएंगे। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उम्मीद है सारी जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने प्रियजनों के साथ। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे एक और नए वीडियो में नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय। JAY BABA KEDARNATH, JAY BABA BHOLENATH.